वेल, आप लोगों को यहाँ पे शायद से पता होगा कि OnePlus, OPPO, Vivo, iQOO, Realme इन सब का मालिक एक है BBK, और जो BBK group of companies है उसके अंदर ये सारे स्मार्टफोन्स देखने को मिलते हैं। लेकिन इसके अलावा मोबाइल फोन की दुनिया में एक और ऐसा एक ग्रुप है जिसके बारे में यहाँ पे ज्यादातर लोगों को यहाँ पे एग्जैक्टली पता ही नहीं है। और यहाँ पे मैं Xiaomi group के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, उसके बारे में तो पता ही होगा, Redmi, MI, Poco ये सब पता होगा। नहीं, यहाँ पे बात कर रहा हूँ Transsion Holdings के बारे में। बिल्कुल, क्योंकि ये एक ऐसी कंपनी है जो कि तीन कंपनियां अपने अंडर चलाती है और किसी को कानों कान खबर पड़ती नहीं है, लेकिन बहुत ही अच्छी पोजीशन इन्होंने अपनी मार्केट में बना रखी है। एग्जैक्टली इन companies के बारे में बात करूं कौन सी है, itel, Tecno और Infinix. और आज के समय में तीनों companies को इस तरीके से बनाया गया है कि अपनी अपनी जगह एक तरह से लीडर बन के बैठे हुए हैं। आप बिलीव नहीं करोगे। और ये चीज मेरे को खुद जान के आश्चर्य हुआ था जब मेरे को इनके बारे में पता चला था और पता चला था कि क्या क्या कारनामे कर रहे हैं। हालांकि सब कुछ बात करने वाले आप लोग को सब कुछ बताऊंगा, और वीडियो अगर आप लोग को पसंद आ रहा है, इंटरेस्टिंग लग रहा है तो यार किस बात का इंतजार करो, लाइक करो, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करो। देखो सबसे पहले बात करता हूँ Transsion Holdings की यहाँ पे शुरुआत कैसे हुई थी। ये कंपनी हांगकांग में 2006 में यहाँ पे शुरू हुई थी और मोबाइल फोन बिजनेस के अंदर अराउंड ये 2008 के अंदर आए थे, जहां पे इन्होंने इंडियन मार्केट को चूज ना करते हुए अफ्रीकन मार्केट को यहाँ चूज किया था। और उसने अपने दो ब्रांड Tecno और itel के दम पे 2008 में फीचर फोन बनाना शुरू किए थे। और जो बटन वाले फीचर फोन होते हैं उस समय ये लोग कूदे थे मार्केट में। मतलब आप खुद सोच सकते हो कि एक जमाना ये था कि 2007 के बाद हर कंपनी यहाँ पे एक स्मार्टफोन बनाना शुरू कर दिया था। ये लोग फीचर फोन वाले मार्केट में थे और यहाँ तक कि इनकी स्मार्टफोन वाले मार्केट में एंट्री इतनी ज्यादा लेट थी कि 2014 में इन्होंने अपना पहला स्मार्टफोन निकाला था। लेकिन बाद में कहानी में बहुत अच्छा ट्विस्ट आया, क्योंकि हमेशा इन्होंने प्रीमियम सेगमेंट में फोकस नहीं किया। जहां दुनिया की हर कंपनी एक महंगा फोन, एक Flagship फोन बनाने में लग रही थी, इन्होंने शुरुआत से रखा कि हम थोड़े सस्ते अफोर्डेबल फोन बनाते हैं जिसको लोग यहाँ पे उन्हें यहाँ पे यूज करें। और इसी के चलते अफ्रीकन मार्केट वगैरह में इन्होंने अपने फोन्स वगैरह निकालना शुरू किए। और अभी के समय में भी यही सेम स्ट्रेटेजी इनकी कंटिन्यू है। अगर आप इनका पूरा पोर्टफोलियो देखोगे, एक दो फोन को छोड़ दिया जाए ना, मेजोरिटी फोन के 10-12 हजार के नीचे ही होते हैं। और देखा जाए तो 10 हजार के सेगमेंट में कुछ तो फोन ऐसे होते हैं जो आज के समय बहुत ही ज्यादा बढ़िया वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड कर रहे हैं। मतलब यहाँ पे Infinix के फोन का काफी अच्छा एग्जांपल है। ये फोन्स आज के समय ऐसी वैल्यू प्रोवाइड कर रहे हैं, ऐसी स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, ऐसे फीचर्स दे रहे हैं जो 10-11 हजार में हम उम्मीद करते हैं ना कि Xiaomi देगा या Realme देगा, वो उनसे मिल ही नहीं रही। ये अब आपको बिल्कुल आपको Infinix के फोन में देखने को मिल रही है। अभी के समय में Infinix बिल्कुल वैसे ही खेल रहा है जैसा 2014 में Xiaomi खेल रहा था। और यही चीज यहाँ पे कंटिन्यू उन्होंने अफ्रीकन मार्केट में करी थी। और 2014 में तो शुरुआत करी थी, लेकिन 2017 में आप बिलीव नहीं करोगे, वहां पे अफ्रीका में जितनी भी कंट्रीज होती है उनके अंदर जो Transsion Holdings का जो मार्केट शेयर आ गया था ना, उसने सैमसंग को यहाँ पीछे कर दिया था। मतलब सैमसंग जैसी बड़ी कंपनी को पीछे घसीट पाना यार ये कोई छोटी बात नहीं होती। और इसके बाद जो फोन्स है काफी सारी दूसरी कंट्रीज में भी इसके पॉपुलर है। जैसे की बात करें अफ्रीका हो गया, मिडिल ईस्ट हो गया, साउथ ईस्ट एशिया हो गया, साउथ एशिया हो गया, लैटिन अमेरिका हो गया और Tecno itel Infinix brands के अंदर ये लोग अपने जो फोन है वो प्रोवाइड करते हैं। और आफ्टर सेल सर्विस के लिए इनका जो कार्ल केयर रहता है वो भी एक चीज उन्होंने सेटअप कर रखी है जो कि इन तीनों ब्रांड्स की आफ्टर सेल सर्विस हैंडल करता है। इवन इंडियन मार्केट में जब ये एंट्री कर रहे थे ना 2017 में इन्होंने स्पाइस डिजिटल नाम की कंपनी को भी एक्वायर कर लिया, जो कि उस जमाने में स्पाइस के जो फोन्स आते थे ना वो। लेकिन अब बात करते हैं आखिर इन कंपनीज की आखिर इंडिया में पोजीशन क्या है या फिर इंडिया में किस तरीके से काम कर रहे हैं। और एक बात बताऊं, तीनों ही कंपनीज इंडिया में बहुत अलग तरीके से काम करती है। जैसे सबसे पहले बात करता हूं itel के साथ। itel के जो फोन्स होते हैं यहाँ पे बिल्कुल ही एंट्री लेवल फोन्स के ऊपर फोकस किया जाता है। और itel ब्रांड के बारे में आपने कहीं होर्डिंग वगैरह कहीं तो पढ़ा होगा कि number one phone maker, number one, exactly वो नंबर वन स्मार्टफोन मेकर नहीं है, वो यहाँ पे number one feature phone maker है। उन्होंने यहाँ पे कोशिश करी फीचर फोन वाले मार्केट को पकड़ने की, क्योंकि इंडिया में क्या है फीचर फोन मार्केट हो रहा है कम, लेकिन ये देख के सभी कंपनियां कूद रही है यहाँ पे स्मार्टफोन में। लेकिन फीचर फोन यहाँ पे कभी खत्म होगा नहीं, कुछ लोग तो ऐसे रहेंगे जो कि फीचर फोन लेना पसंद करेंगे। और यही सोच के itel यहाँ मार्केट में टिकी है कि जब सब लोग आउट हो जाएंगे मार्केट से तो हम ही इकलौते प्लेयर बचेंगे यहाँ पे कैप्चर करने के लिए। और इसी चक्कर में फीचर फोन वाले मार्केट में itel जुड़ी हुई है। इसके साथ ही यहाँ पे जो एंट्री लेवल स्मार्टफोन होता है, जो कि इंडिया में देखा तो मेजोरिटी कंपनीज पांच हजार के नीचे फोन बेचने से बचती है, वहां पे itel के लिए जियो वगैरह के साथ पार्टनरशिप वगैरह करके कुछ एक्सक्लूसिव फोन भी निकाले जिनकी कि मतलब साढ़े तीन चार हजार रुपए में एक स्मार्टफोन देखने को मिल जाए। ऐसे कुछ प्रोडक्ट्स भी उन्होंने निकाले जो कि देखा तो एंट्री लेवल और जो विलेजेस होती है वहां पे थोड़े बहुत इनके सक्सेस भी हुए हैं और इसी चक्कर में लोग काफी अच्छा कर रहे हैं। ऐसी बात यहाँ पे मैं करना चाहूंगा Tecno की। देखो Tecno के फोन हमें मार्केट में अभी इतने ज्यादा पॉपुलर देखने को नहीं मिलते हैं और सोचते होगे ना कौन इनके फोन खरीदता है, लेकिन Tecno के फोन एग्जैक्टली बिक रहे टीयर थ्री सिटीज में, ऑफलाइन शॉप्स में। जब भी आप किसी छोटे शहर में जाओगे वह डीलर की दुकान पर जाओगे मोबाइल फोन पे, आपको लाइन से Tecno के फोन सजे हुए देखने को मिलेंगे और Tecno यहीं पे खेल रहा है। और वो ये कोशिश करता है कि कोई भी आदमी दस हजार का फोन लेने जाए तो उसको Tecno का फोन ही मिले और इसीलिए उनके हिसाब से फोन डिजाइन कर रहा है। मतलब कि उनकी रिक्वायरमेंट होती है बड़ा डिस्प्ले, एक बड़ी बैटरी, लाउड स्पीकर हो, सेल्फी कैमरा अच्छा हो, ये कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट फिट करते हुए उन्होंने अपने फोन का डिजाइन किया। मैंने भी खुद इनके फोन चेकआउट करे हैं और देखा है तो हो सकता है कि काफी सारे लोग जिनकी रिक्वायरमेंट ऐसी शायद उनके यहाँ पे उनको फोन्स पसंद आ रहे हैं। इवन बात करें तो इनके फोन के साथ जहां तक मैंने एक चीज देखी कि स्पेशल ऑफर्स वगैरह भी चलते हैं, जैसे कि आप दस हजार रुपए का फोन ले लो, आपको हजार पंद्रह सौ रुपए का TWS देखने को मिल जाएगा। ये कुछ चीजों के साथ ऐसी डील्स और एक्सक्लूसिव चीजें देने के साथ जो Tecno है ना वो टीयर थ्री मार्केट को बहुत अच्छे तरीके से पकड़ रखा है, खास तौर पे ऑफलाइन में। वहीं ऑनलाइन के लिए इनके पास है Infinix, और Infinix की बात यह कि आज के समय में काफी अच्छे वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट्स बना रहा है। एक जमाने में Infinix सिर्फ हीलियो पी ट्वेंटी टू से आगे नहीं बढ़ रहा था, अभी के समय में Infinix बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहा है, नए नए प्रोडक्ट्स निकाल रहा है और देखा जाए तो लगता है कि कम से कम एक अच्छा रिस्पेक्टेड हार्डवेयर मिल रहा है कि दस हजार रुपए में या ग्यारह बारह हजार में एमोलेड स्क्रीन, ये सब चीजें Infinix काम कर रहा है, जो कि काम इन्होंने बहुत ही अच्छा किया है। जी हाँ, अगर आप देखोगे दस ग्यारह हजार रुपए के सेगमेंट पे, मतलब बिलो टेन के में एक अच्छा फोन रिकमेंड करना काफी नजर में हमारे सामने एक Infinix का फोन आ जाता है। ये चीज उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन कर रखी है। तो Infinix ऑनलाइन में बहुत अच्छे तरीके से, और पिछले कुछ समय में फ्लिपकार्ट के थ्रू उन्होंने बहुत सारे फोन्स बेचे हैं और काफी सारे लोगों को Infinix के फोन यहाँ पसंद भी आए हैं। तो ये कहानी है Infinix की। लेकिन इन तीनों कंपनीज में एक और कॉमन कनेक्शन है और वो है इनके सॉफ्टवेयर का। अब सॉफ्टवेयर की कहानी यहाँ पे है कि जैसा Infinix का XOS होता है ना, आपको एग्जैक्ट सेम सॉफ्टवेयर, जी हाँ एग्जैक्ट सेम सॉफ्टवेयर अलग अलग नाम से देखने को मिलता है आपके itel में और Tecno में। ये बिल्कुल आपके BBK वालों जैसा है, जैसे कि OPPO का कलर OS नाम बदल के ऑक्सीजन OS बन जाता है और फिर नाम बदल के Realme OS बन जाता है, लेकिन घुमा फिरा के आपको पता है कि ये कलर OS ही है OPPO का, वही चीज चल रही है। और सेम एग्जैक्ट कहानी यहाँ पे XOS के साथ है। और यहाँ पे इनका जो सॉफ्टवेयर के साथ बस बात ये थी कि यहाँ पे फीचर रिच दे दिए थे और यहाँ पे कुछ ऐसी चीजें प्रोवाइड कर दी जो शायद लोग कभी एक्सपेक्ट कर नहीं रहे थे। मतलब कि मैंने Infinix का फ़ोन ही ऐसा देखा था पहले जिसके अंदर आप बिना यूट्यूब प्रीमियम का सब्सक्रिप्शन लिए, बिना यूट्यूब वेंस्ट की ऐप डाले हुए, बिना कोई थर्ड पार्टी ऐप का यूज़ किए, डिफॉल्ट में जो यूट्यूब की ऐप होती है उसे आप बैकग्राउंड में चला सकते हैं स्क्रीन बंद करके, और पिक्चर इन पिक्चर मोड के अंदर भी चला सकते हैं। ये फीचर बाद में दूसरी कंपनीज ने अपने हिसाब से कॉपी किया, लेकिन सबसे पहले ऐसा फीचर मैंने यहाँ देखा था। ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे फीचर्स ये लोग डाल के दे देते, जो कि अच्छी बात है। लेकिन प्रॉब्लम पता है क्या, यूआई हम जैसे टेकीज को उसका बिल्कुल पसंद नहीं आता, फालतू की ऐप्स बहुत ज़्यादा है, ब्लोटवेयर बहुत ज़्यादा है। ये चीज़ अभी तक इसकी डाइजेस्ट नहीं हो पाई है। करते यार, उम्मीद करते, खूब फीडबैक दिए इन कंपनीज को कि कम से कम अपडेट पे काम करें, सॉफ्टवेयर पे काम करें। अभी आपकी पोजीशन ऐसी है, अगर थोड़ा आप सही कर लें तो आपकी पोजीशन और बेटर हो सकती है, अगर करें तो काफ़ी अच्छी चीज़ होगी। लेकिन हाँ, ये कुछ चीज़ें फीचर्स के मामले में तो बहुत अच्छा है, क्लीनलीनेस के मामले में कि ब्लोटवेयर के मामले में, एड्स वगैरह के मामले में थोड़ा सा भी यहाँ पे काम करने की जरूरत है यहाँ पे इनको। तो देखा है तो ये इनकी कहानी चल रही है एग्जैक्टली इंडियन मार्केट में, लेकिन बाहर के मार्केट इनके लिए मेन है। जैसे कि अफ्रीकन मार्केट में पहला डुअल सिम फोन, पहला स्मार्टफोन, काफी सारी चीजें इंट्रोड्यूस उन्होंने वहां पे करी थी और आज के समय में तीनों ही ब्रांड्स काफी अच्छे तरीके से सक्सेसफुल है। इवन Infinix जैसी कंपनी ने थोड़ा डाइवर्सिफाई करने की कोशिश करी थी, जैसे कि काफी सारे मार्केट्स में ये अपने टीवीज को लेके आए, फिर अब इंडिया में भी लेके आए। ऐसी देखा तो लैपटॉप्स इन्होंने बाहर इंट्रोड्यूस करे थे पहले, फिर वैसे ही लैपटॉप्स को यहाँ इंडिया के अंदर भी लिया। और हर बात उन्होंने कोशिश कर रखी है कि प्राइस पॉइंट इनका यहाँ पे एग्रेसिव रहे। लेकिन फिर भी बात की जाए तो अभी भी एंट्री लेवल, मिड लेवल के फोन पे बचे हुए हैं, अभी भी कोई प्रॉपर Flagship जैसी चीज देखने को नहीं मिल रही। मतलब Flagship जब इनका लेने जाते हैं तो उनका क्या मिलता है, मतलब एक कर्व्ड एमोलेड स्क्रीन मिल जाएगी, एक अच्छा कैमरा मिल जाएगा, ज़्यादा फास्ट चार्जिंग मिल जाएगी, ये सब चीज़ें मिल जाएंगी। लेकिन प्रोसेसर वही G95, G96। उम्मीद कर रहे हैं कि ये कुछ चीज़ें इंप्रूव हो। अभी Infinix ने zero 5g phone निकाल के थोड़ी चीज़ें इंप्रूव करी है, अगर और बेटर फोन ये लोग निकालें तो और काफ़ी अच्छी बात होगी। इवन देखा जाए तो टेक्नोलॉजी वाइज भी काफ़ी जगह इन्वेस्ट कर रहे हैं। Tecno ने यहाँ पे गिम्बल कैमरा में भी इन्वेस्ट किया है। जैसा गिम्बल कैमरा आपको याद है कि यहाँ पे Vivo ने आपको दिया था, वैसी का वैसी चीज अब आपको Tecno के फोन में भी देखने को मिल सकती है। ऐसे कुछ चीजें लोग बाहर शोकेस कर चुके हैं। ऐसे ही 160 वॉट की चार्जिंग को भी शोकेस कर चुके हैं, जहां पे Infinix का जो जीरो कॉन्सेप्ट फोन था उसको यहाँ पे दिखाता कि 160 वॉट पे कैसे चार्ज होता है। तो हाँ, देखा जाए तो फ्यूचर के हिसाब से लोग अपने को तैयार कर रहे हैं और अगर ऐसे काम करते रहो, कुछ अच्छी चीजें लाए, तो क्या पता फ्यूचर में आपको बेटर प्रोडक्ट्स भी देखने को मिले। हालांकि मैंने इनका वीडियो एक ऑलरेडी पहले बनाया था जिसके अंदर बताया था क्यों ये अपना एक Flagship फ़ोन बना रहे हैं, लेकिन शायद लगता है कि शायद इन्हें अपना Flagship या फिर प्रॉपर ऐसे फ़ोन्स बनाने की यहाँ पे ज़रूरत है जिनसे कम से कम इनका एक मार्केट परसेप्शन चेंज हो। मतलब itel, Tecno, Infinix को हम गिनते भी नहीं है टॉप फाइव स्मार्टफोन ब्रांड्स में, लेकिन अगर इस टाइप की चीज़ें अगर लोग ज़्यादा करें, कम से कम लाइमलाइट में कुछ अच्छी चीज़ें देखने को मिले, तो उसमें बुरी बात क्या है। उम्मीद करते हैं कुछ लोग अच्छा करें, सॉफ्टवेयर में इंप्रूवमेंट लेके आए, नई टेक्नोलॉजी से हम इंट्रोड्यूस करें और जो स्मार्टफोन मार्केट जो थोड़ा बोरिंग हो रहा था अगर उसे थोड़ा एक्साइटिंग करे, उसमें हर्जी क्या रहेगा। तो ये कहानी होती है itel, Tecno, Infinix की। बाय द वे, आप लोगों की इनकी कहानी कैसे लगी और क्या आप लोगों ने इनके फोन्स का भी यूज करे, आप लोगों का एक्सपीरियंस कैसा रहा, वो बात बताना मत भूलना नीचे कमेंट के अंदर। और ऐसी इंफॉर्मेटिव यूनिक वीडियोस देखना पसंद करते हो आप लोग, वेल किस बात का इंतजार करो, लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो आप लोग। थैंक यू वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.